इस वीडियो में मैं इस लेजर प्रिंटर की अंबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाला हूँ। यह है HP Laser Jet Tank MFP 2606SDWO I'm sure आपने से काफी लोग HP ब्रैंड के बारे में जानते होंगे जब प्रिंटिंग सेलुशन्स की बात आती है तो और यह एक लीडिंग ब्रैंड है ड्यूप्लेक्स लेजर प्रिंटिंग सेग्मेंट में ड्यूप्लेक्स प्रिंटिंग मतलब की जो पेज है इसके दोनों साइड पर प्रिंटिंग कर सकता है देखे HP comprehensive range of monochrome laser jet ड्यूप्लेक्स high speed printers ओफर करता है broad segment है बहुत सारे models available है तो जैसा आपका business requirement होगा उसके हिसाब से आप particular model जो है उसके लिए जा सकते हैं अब ये printer काफी अलग है ये खास करके business use के लिए, office use के लिए, home use के लिए और खास करके वो लोग जो की अपना printing shop रन करते हैं उनके लिए बना हुआ है चलिए सबसे पहले इसकी unboxing करते हैं तो ये है box packing printer की खासित है low cost printing 15 seconds में reload कर सकते हैं और heavy duty cycles के लिए एकदम perfect है और अन्य features यहाँ पर mention किया हुआ है तो box में आपको ये setup guide मिलने वाला है कुछ booklets है ये है USB cable computer के साथ में connect करने के लिए ये है power cord ये है slide tray और finally ये है printer इसके पर बहुत सारे tapes लगा हुआ है तो सबसे पहले जो tape है इसे मैं निकाल देता हूँ तो tapes मैंने निकाल दिया है और जो printer है comparatively काफी compact है और इसकी जो quality है बहुत ही बढ़िया है white and grey color combination मुझे काफी बढ़िया लगा ये है front view, ये है side view rear side एक और side और आगे की तरफ ये है tray ये जो tray है इसे आपको यहाँ पर इस तरीके से attach करना है और यहाँ पर आपको paper को load करना है और ये जो part है ये नीचे आ जाता है तो ये देखिए printer ऐसा दिखता है बहुत ही बड़िया design है actually यहाँ पर देखिए display area भी है plus buttons दिया हुआ है ये है paper out यहाँ से print होके paper भाहर आने वाला है वैसे तो इसमें built-in wifi है लेकिन अकर आपको wired internet connect करना है तो उसके लिए ये option दिया हुआ है और ये जो port आप देख रहे हैं ये है computer के साथ में connect करने के लिए उसके लिए आपको ये जो cable है इसकी ज़रुत पड़ेगी और power code यहाँ पर आपको connect करना है और ये है back side यहाँ से भी ये इस तरीके से खुल जाता है तो मैंने power cable को connect कर दिया है और इसे मैंने on कर दिया है अच्छी चीज़ ये है कि ये सारी चीज़े light up होती है easily आपको समझ में आ जाता है जब toner का level low होगा तो यहाँ पर ये जो arrow आप देख रहे हैं ये blink करना शुरू करेगा सबसे पहले इसमें मैं A4 size का paper दाल देता हूँ देखे प्रिंटर का setup ने कर दिया है और सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि इसका जो costing है ये आपको क्या पढ़ने वाला है cost per page पढ़ जाएगा तकरीबन 30 पैसा जो की बहुत ही बढ़िया है जो आप पहली बार इस printer का unboxing करेंगे तो आपको इसमें toner दालने की ज़रूत नहीं है क्योंकि जो toner है ये pre-filled आता है तो इसमें toner अल्रेडी भरा हुआ है और इनकेस अगर आपको फिर इसे भरना है तो यहाँ पे देखिए तो जो toner refill kit आता है उसे यूज़ करके आपको directly pour करना है यहाँ पर आपको fill करना है उसके लिए जो slider है से यहाँ पर लिके आना है unlock करना है fill करना है उसके बाद में slider को आपस यहाँ पर लिके आईए बहुत यासान है तकरीबन 15 second में आप reload कर पाएंगे आपके यहाँ पर अगर बहुत ज़ादा printing हो रहा है तो यह perfect option है यहाँ पर मैंने A4 size paper दाल दिया है यहाँ पर आप तकरीबन 250 sheets दाल सकते हैं और यह जो उपरी भाग है यह है automatic document feeder और यहाँ पर आप तकरीबन 40 pages दाल सकते हैं तो यह है scanning area manually अगर आपको scan करना है या फिर आप यह जो feeder है इसे use करके automatically scan कर सकते हैं यह है output bin और इसकी जो capacity है यह है तकरीबन 100 pages तो फिलाल मैं एक print देता हूँ copy वाला scan and copy तो अब यह automatically यह जो paper है इसे feed करने वाला है and print करके मुझे देने वाला है तो button मैंने प्रेस कर दिया है यह देखिए automatically काम करेगा तो मुझे बार बार जो paper है उसे दालने की जरूत नहीं है तो इसने scan कर दिया है and यह paper print होके आ गया है यह देखिए print quality है काफी बढ़िया है यहाँ पर जो buttons दिया हुआ है यह simple operation के लिए है यह है wifi के लिए यह है information button cancel करने के लिए यह है resume यह है scan and copy और ID के लिए भी यहाँ पर यह button दिया हुआ है यह काफ़ interesting है ID print करने के लिए और यहाँ पर कुछ और buttons दिया हुआ है minimal functions के साथ में आता है assume यह ID card है यह front और यह back तो यहाँ पर मैंने ID card को दाल दिया है scanning area में ID scan का बटन है उसे मैं प्रेस करता हूँ अब यह scan करेगा scan करने के बाद यह मेरा wait कर रहा है और देख सकते हैं कि जो arrow button है आपर down arrow यह green है तो front side scan करने के बाद इसे मुझे flip करके यहाँ पर फिर से रखना है जो resume button है उसे मुझे प्रेस करना है अब यह scan complete करेगा प्लस एक ही page में मुझे जो ID है front as well as back अब वो print करके देने वाला है और यह देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं front ID as well as back ID दोनों आ चुका है अब इसमें जो pre-filled original HP toner आया हुआ था वो तकरीबन 5000 pages print कर सकता है अब देखिए HP smart application आपको आपका mobile phone है या फिर टाबलेट है या फिर जो laptop है या desktop उसके उपर आप यूज कर पाएंगे और यहां से भी आप बहुत सारी चीजों को control कर पाएंगे तो यह actually बहुत भी बढ़िया चीज है क्योंकि जो application है इससे यूज करके documents को अगर आपको edit करना है तो वो भी आप कर सकते है and scan भी यहां से आप कर पाएंगे मैं फिलाल print करने की कोशिश करता हूँ print document PDF मैंने select किया है तो मैंने यह document select किया हुआ है यह तकरीबन 4 pages का है जब मैं इसे print करूँगा तो मैं जो options available है print preview में जाके यह देखें यहाँ पर two-sided में जाके क्योंकि by default यह one-sided मतलब कि single page पर print करने वाला है लेकिन मैं चाहता हूँ कि two-sided printing हो मतलब कि 4 pages है दो page print होके आने वाले हैं आगे पीछे तो यह मैंने select किया है and print option में यहाँ पर प्रेस करने वाला हूँ अब यह जो printer है यह 22 pages print कर सकता है every minute तो यह काफी अच्छा है देखा आपने किस तरीके से paper अंदर गया print होके वापस आ गया है और अब जो second page है वो भी print होगा first page print हो गया है front side और paper फिर से अंदर जाएगा और जो back side है वो print होके वापस आएगा तो यहाँ पर देखिए दोनों side printing हो चुका है तो इसकी जो print quality है बहुत impressive है ink bleeding नहीं हो रहा है messy नहीं है and overall यह जो printer है एकदम easy to use है I guess यह पहला printer है जिसे मैंने review किया है जहाँ पर मैंने इसकी unboxing की जो tape से उसे निकाला और इसे directly use करना मैंने शुरू कर दिया है क्योंकि यह pre-filled toner के साथ में आया था तो उस हिसाब से भी काफी बढ़िया है प्लस अगर आप इसका dimensions देखें size देखें तो काफी अच्छा है room में काफी अच्छा लगेगा प्लस जादा space नहीं लेने वाला है अब यह जो printer है इसे मैंने मेरा wifi network है उसके साथ में connect किया हुआ है तो मैं wirelessly जो devices है उसे use करके printer पर command दे सकता हूँ, print कर सकता हूँ या फिर scan कर सकता हूँ तो productivity के हिसाब से जो printer है बहुत ही बड़ी option है क्योंकि यह fast है, secure है automatic, two side printing कर सकता है scanning कर सकता है और अगर आपने इसे wifi network पर connect कर दिया तो आप कहीं से भी print दे सकते हैं इसके उपर यह HP Wolf essential security के साथ में भी आता है pro level security system है इसमें चलिए अब कुछ myths की बात करते हैं देगे generally लोग यह समझते हैं कि जो monochrome printers होते हैं किसी भी brand का हो, उनमें जो paper है वो जादा jam होता है लेकिन यह जो model है, इसमें आपको ऐसा issue नहीं आने वाला है सिर्फ आपको एक चीज़ का धियान रखना है कि जो paper आप अंदर दालते हैं वो अच्छे quality का हो, और वो bend ना हो crumble ना हो, और दूसरा अमित यह भी है कि 4000-5000 prints के बाद horizontal lines आना शुरू हो जाते हैं तो ऐसा issue मैंने कभी face नहीं किया है और यह जो HP के printers है, यह long term reliability के साथ में आते हैं papers jam नहीं होने वाले हैं और horizontal lines पे आपको नहीं मिलने वाला है long term use के हिसाब से अब इसमें जो imaging drum है, यह तकरीब बन 50,000 pages तक चल सकता है और in case अगर आपको जो imaging drum है उसे replace करना है तो उसके लिए आपको technician की ज़रूति नहीं पड़ेगी जो user है उसे आसानी से इसे replace कर सकता है sustainability के अगर बात करें तो इसमें जो HP का innovative toner reload kit जो दिया हुआ है उसमें cartridge use नहीं किया गया है और इसके कारण 90% जो wastage है वो नहीं होता है तो fast printing, hassle free printing और secure printing के लिए यह जो HP का laser jet model है बहुत ही बड़ी option है और जैसे कि मैंने खाखा करके home use के लिए, business use के लिए, offices के लिए और खास करके जो printing jobs करते हैं, printing के shops है उनके लिए यह काफी बड़िया option है तो यह HP laser jet tank MFP 2606 SDW printer जो है यह one year की warranty के साथ में आता है, इसका जो pricing है यह है 23,999 आप इसे online खरीच सकते हैं या फिर HP के website से, HP online store या फिर offline भी आप इसे खरीच सकते हैं वैसे तो यह monochrome printer है, लेकिन अगर आप color printer के लिए जाना चाते हैं तो HP का color printer laser jet 3000 series का चेक आउट the HP color laser jet pro printer 3303 SDW और 3203DW इनके लिए भी आप जा सकते हैं इस product का link मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है तेखते रहिए